एक दिन के ब्रेक के बाद finally we are back at our nightly show today, जहां पे हम लोग बात करेंगे दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज के बारे में। नंबर वन, नेस्टर एल्बियाच का कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन और दूसरा Carles Cuadrat के ईस्ट बंगाल ने आज चेन्नई को ब्रश असाइड किया है और ब्रश असाइड करने का जो एडवांटेज है वो भी उनको मिला है। As a result we have seen that East Bengal finally getting their moves back and they are back in the race of the top six as well. तो दोनों ही टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, ऐसा नहीं है कि किसी एक टॉपिक को हम स्किप करके जाएंगे। We will talk about both of them, but let at first let's calm down everybody. जिसके बारे में फर्स्ट बात करेंगे that's none other than East Bengal, Carles Cuadrat East Bengal narrowly brushing aside Chennai. उसके बाद we will talk about Nestor Albiach contract extension North East United के बारे में। सो नेस्टर एल्बियाच के कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन के बारे में भी हमें बात करना पड़ेगा। We will talk about both of it, ऐसा कुछ नहीं है कि एक को छोड़ देंगे दूसरे के बारे में नहीं बात करेंगे। नेस्टर एल्बियाच का कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन इसके बाद बात करेंगे, but let's talk about Carles Cuadrat. North East के बाकी फैंस भी चले आए जल्दी से, and after that we can do everything in our nightly order. पहले चेन्नई ईस्ट बंगाल दोनों ही कैसे, the right word is to say, दोनों ही बहुत ही बुरा सीजन चल रहा था। For East Bengal Super Cup जीतने के बाद से तो उनका परफॉर्मेंस जैसे मिट्टी में गिर गया था। एज फॉर चेन्नई बहुत ही inconsistent and right now downright bad उनका दिन चल रहा है। और जो लोग आज बोलेंगे भाई आज का ओपिनियन क्या है, भाई आज का एक ही ओपिनियन है मेरा, that is आज चेन्नई किसी को ब्लेम नहीं कर सकती। The only and only people to blame today are none other than Chennai themselves. Chennai खुद को खुद को ब्लेम कर सकती है यहाँ पे, क्योंकि देखो भाई you you can't cry over spilt milk, क्योंकि भाई आप आप ईस्ट बंगाल ने अगर दस चांसेस क्रिएट है क्रिएट किए हैं आज के मैचेस में, चालीस चांसेस चेन्नई ने क्रिएट किया है। ना उनके स्ट्राइकर्स गोल मार पाए, ना उनके प्लेयर डिसाइसिवली फुटबॉल खेल पाए, ना उनको देख के क्रिएटिविटी की क्रिएटिविटी जो एक टीम के अंदर होती है ना उसमें उनको देखने को मिली। It was absolutely something that is totally out of the box. Creativity word मैंने गलत इस्तेमाल किया क्योंकि क्रिएटिविटी तो भर, भर, भरपूर था। They created tons of chances. Problem कहां पे था? प्रॉब्लम कहां पे था कि भाई कॉन्वर्सन कॉन्वर्शन जो होता है, कॉन्वर्शन ही नहीं हो रहा था। You can't convert goals, so how do you expect your team to win? Owen Coyle को जो लोग इसके बाद दोषी ठहराएंगे, भाई ओवन कॉल के टैक्टिक्स आज बिल्कुल काम किया। ईस्ट बंगाल को आपने पूरे मैच में ऑलमोस्ट पिन डाउन करके रखा। ईस्ट बंगाल ने नाम के वास्ते तीन या चार चांसेस उनको पूरे मैच में मिले थे। एंड अगर अगर विष्णु सेकेंड हाफ में आके, बेसिकली विष्णु ने स्टार्ट किया था यहाँ पे, बट सेकेंड हाफ में ईस्ट बंगाल के लाइन आपको अगर ठीक ठाक से देखो, ठीक है, नंदा कुमार नॉट, देखो विष्णु कब आए थे, Vishnu came at forty six minute, ठीक है। सेकेंड हाफ में आने के बाद Vishnu after starting in the second half, after then only कि ईस्ट बंगाल एक गेम में थोड़ी बहुत क्रिएटिविटी I, because he was doing all those joga bonito things. शायद किसी ब्राजीलियन का वीडियो देख के शायद आया होगा बंदा, so he was doing some certain good job. But apart from the पूरे फर्स्ट हाफ में ईस्ट बंगाल ने ना, कुछ, कुछ भी क्रिएट नहीं किया। एक या दो चांसेस मिले वो भी चेन्नई को। सेकेंड हाफ में भी ईस्ट बंगाल को अगर चार चांसेस मिले, चेन्नई को बीस चांसेस मिले, जहां पे तीन या चार तो क्लियर कट चांसेस थे, वहां पे आपने Either हाथ में मारा गोलकीपर के और otherwise you have done nothing. So it's it's totally Chennai's fault. So बहुत लोग कमेंट सेक्शन में बोल रहे हैं कि Owen Coyle, Owen Coyle, Owen Coyle is not to be blamed, you guys are to be blamed. Absolutely shitty ass football from the strikers. Be be it Murray, be it Chaudhary, be it Ali, be it Barreto, be it Shields, किसी ने अच्छा फुटबॉल नहीं खेला। और बेंच से जो प्लेयर भी है राफेल क्रिवेलारो, he also, देखो भाई वो बंदा बोलेगा कि मेरा क्रिएशन काम था, मैंने थोड़ा हद तक क्रिएट किया, he didn't even do. Irfan Yadwad एक प्लेयर बहुत अच्छे फॉर्म के साथ टूर्नामेंट में आया था, आपने उनको बैठा के बैठा के बैठा के ऑफ फॉर्म में लाके right now you are giving chances to him at seventy eight minute, कुछ नहीं होगा because it's apparent you you can't get good performance from a player who was in good form a very long time ago, but you are not giving chance. So yes, you guys will not perform that much good. So let's talk about East Bengal and then move on to the Nestor Albiach वाला जो सीन है उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। So East Bengal के गेम के ऊपर East Bengal today were defensively compact, तारीफ तो करनी पड़ेगी भाई, जहां पे तारीफ होनी चाहिए तारीफ होगी। East Bengal were genuinely defensively very compact. Starting eleven में आज एक थोड़ा बहुत अजीब दिन था जहां पे नावरेम महेश नहीं चले, जो जैसा होता नहीं है, नावरेम महेश ज्यादातर चलते हैं। फेलिशियो फॉर्ब्स ने आज स्ट्राइकर स्टार्ट किया, क्लेटन ने सीएएम के पोजीशन में स्टार्ट किया, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे थे कि सीएएम का जो पोजीशन होता है, सीएएम का पोजीशन जो सेंट्रल अटैकिंग मिडफील्डर का पोजीशन, वो सेंट्रल अटैकिंग मिडफील्डर के पोजीशन में बोर्जा हरेरा जाने के बाद से एक बहुत बड़ी कमी आ गई थी एंड क्लेटन कुछ हद तक सिवेरियो के साथ भी सीएम में खेलते थे, बट आज उनका गेम मुझे बहुत अच्छा लगा। क्लेटन वाज, देखो भाई पूरे ईस्ट बंगाल के एक नॉन क्रिएटिव डिफेंसिव टीम में एकमात्र क्लेटन ही थे जिसको देख के लग रहा था कि बंदा कुछ कर पाएगा। जब भी उसके पैर में बॉल पड़ रहा था, it was looking like something will happen. As for Naorem Mahesh Singh, not a good day. Nanda Kumar Shekhar clutch again, जहां पे किसी को लग रहा नहीं रहा था कि भाई ईस्ट बंगाल आके गोल मार देगी, ईस्ट बंगाल आके कुछ करेगी, he got a goal. उन्होंने गोल नहीं मारा, basically it was own goal, but यहाँ पे उनका ही गोल पकड़ा जा रहा है। आईएसएल ने भी उन्हीं को गोल दिया है, so I will talk take it as a Nanda Kumar Shekhar goal. So Nanda Kumar के गोल में it again help the team to gain at must needed three points. Midfield में आ जाओ, शौभिक चक्रवर्ती फिर से, he is the Casemiro to East Bengal Real Madrid. अगर ईस्ट बंगाल रियल मैड्रिड है, prime Real Madrid, then Souvik Chakraborty is their Casemiro. बंदा हर एक डर्टी काम करता है, he gives. देखो भाई इस बंदे को येलो कार्ड हर मैच में इसीलिए मिलता है क्योंकि he needs to put his body out there, he needs to give his hundred percent, he needs to put in those tackles, he need to do those tactical fouls. Souvik Chakraborty absolutely do those things. So इस लीग के इस साल वो he is one of the best C D Ms. और शौभिक चक्रवर्ती के अलावा ईस्ट बंगाल और शौभिक चक्रवर्ती को लेके ईस्ट बंगाल दोनों बहुत डिफरेंट साइड है। So Souvik Chakraborty got a yellow card but had a very good day in central defensive midfield. जब भी भी चेन्नई आ रहे थे अटैक में, They were doing trying to do a good job as well, अच्छा काम कर रहे थे। Nishu Kumar had a pretty good day, उतना ज्यादा नावरे महेश नहीं चले तो क्या हुआ, Nishu Kumar was doing good, but forty six में उनको भी रिप्लेस कर दिया गया और उनकी जगह में मंदार राव देसाई को भी लाया गया एंड मंदार राव देसाई ने भी ठीक ठाक ही काम किया, उनको ब्लेम करने का कोई मतलब नहीं बनता, he did decent job. Lalchungnunga को फाइनली खिलाया, Lalchungnunga had average day, average day at the back, कुछ गलतियां भी की। Hijazi Maher, Hijazi Maher is one is that type of player who is very casual, मुझे ये लगता है he is a very good. देखो अगर एक बॉल प्लेइंग सेंटर बैक की बात करो, Hijazi Maher may be the best ball playing centre back right now in the league, but problem है उनके डिफेंडिंग में कुछ गलतियां थी ही। देखो अगर ओवरऑल गेम बोलो I will give him a seven out of ten, but problem है कि हाँ, कुछ कुछ जगह में वो ऐसे बॉल्स दे रहे थे जहां से अटैक हो रहे थे। As for Rakib, Rakib has been a constant name in the list as well, but Rakib forty six minute में उनके जगह में भी आप देखोगे अजय छेत्री आ गए थे, not Ajay Chhetri, basically P V Vishnu उनके जगह पे आए थे, and after coming basically Vishnu उनके जगह में आए थे, so Vishnu basically was playing as a wing back sort, क्योंकि three five three three one का फॉर्मेशन या थ्री फाइव टू या जो भी आप बोलो, जो भी ईस्ट बंगाल का आपको फॉर्मेशन लगे, क्योंकि मुझे लग रहा था कि बेसिकली मंदार राव देसाई निशु कुमार के जगह में आने के बाद बेसिकली विष्णु जिस पोजीशन में अपने आप को लेके जा रहे थे, it was very different to Rakib Rakib, क्योंकि राकीब एक proper full back and Vishnu was playing as a high as a wing back. So three five two भी आप बोल सकते हो इस फॉर्मेशन को, और अगर थ्री फाइव टू नहीं बोलना, you can also call it as a hybrid three four three formation. जो भी ईस्ट बंगाल खेल रहा था is interesting. Prabhsukhan Singh Gill good outing, बहुत अच्छा फुटबॉल उन्होंने आज खेला। हिजाजी माहिर डिफेंसिवली मैंने बोला था he was making mistake but he did his job decently, and all the praises, तारीफ जितनी होनी चाहिए तारीफ सारे ही होने चाहिए about none other than someone like a Vishnu. He did a great job. आने के बाद पिच में उन्होंने बहुत अच्छा फुटबॉल खेला and he was the one who was constantly breaking the lines and creating all those things as well. चलो ईस्ट बंगाल का कंटेंट यहीं पे खत्म होता है, we will move on to the next news. Zabaco bro, भा भाई इमेज में थोड़ी गलती थी, मैंने चेंज कर दिया था बाद में। विष्णु के आज केमन देखले बोलो, খুবই ভালো খুবই ভালো, he played brilliantly. यार आ, क्या हो गया है एफसी गोवा को? भाई एफसी गोवा के ऊपर मैं एक वीडियो लाऊंगा इलियास, कल आऊंगा, कल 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 जरूर एक एक अलग सेगमेंट रखूंगा कि what happened to F C Goa, so don't worry, वो मैं कल रखूंगा ही रखूंगा। I will talk with the content planning team, वो कल रहने वाला है, don't worry. J F C twenty-three, N F C twenty-eight, E B twenty-four, B F C twenty-one, P F C twenty-four, C F C twenty-four. If we consider loss against top five sides, a maximum of possible points. भाई इतना कुछ तो मैं नहीं बोल पाऊंगा, बट राइट now मैं फिर से बोलूंगा, ईस्ट बंगाल को रेस्पेक्ट करते हुए बोल रहा हूँ, फाइट अभी भी जेएफसी और एनयूएफसी के बीच में ही है। और जमशेदपुर और ईस्ट बंगाल का अगर मैचेस राइट now तो है नहीं in that sense, but again J F C और ईबीएफसी मैच में एक बहुत बड़ा चेंज आया था, but as of right now it's North East और जेएफसी के बीच में होने वाला है फाइट। ईस्ट बंगाल को नेक्स्ट कुछ मैचेस जीतने पड़ेंगे, but their fixtures are looking very tough. They will have to play F C Goa, they will have to play Odisha, they will have to play Mohun Bagan. So उनका फिक्सचर थोड़ा टफ है for J F C and N U F C, they do have a good chance I guess.
अली बेमामा के साथ भी कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए। E B performance was not that good, ये तो मैं जरूर बोल रहा हूँ भाई। गोवा बैड सीजन स्टार्ट हुआ कैसे? देखो भाई, स्टार्ट इसीलिए हुआ क्योंकि आपने आपका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट सेंटर बैक था वो इंजर्ड हो गया, अदरवाइज नहीं होता। Chelsea literally lost against Liverpool kids, भाई मैं तो खुश हुआ, I am a Liverpool fan और इसीलिए मैंने कल वीडियो नहीं किया because I was watching Liverpool's game and I I couldn't miss it भाई। मैं सब कुछ साइड में रख सकता हूँ but not the Liverpool game tomorrow yesterday. So उसी रीजन से कल रात नहीं आ पाया था, but again it was worth it. Liverpool जीती and there is nothing bigger than that. North East United F C बिल्कुल रोहितुल भाई, हेलो भाई कैसे हो, watching live after very long time. Papi Torres thank you भाई देखने के लिए। भाई कल जो हुआ मैच के उसके बारे में थोड़ा बात करो, के बी एफ सी एफ सी को ये फालतू बी एफ सी एक पॉइंट से जीता, उसके बारे में क्या ही बात कर रहे हो, उनका भी कुछ नहीं होने वाला। आर्यन देखो भाई, जो एफ सी गोवा के बारे में एक अलग पूरा एक वीडियो लाऊंगा, how did Goa season got derailed और कब इस सिचुएशन में कैसे गोवा उभर सकती है, उसके ऊपर एक पूरा वीडियो बनाऊंगा, बट वो आज नहीं कल बनाऊंगा। So wait a bit F C Goa fans, कल जरूर एफ सी गोवा के ऊपर वीडियो आने वाला है। पंजाब और हैदराबाद के मैच के बारे में तो थोड़ा बात करेंगे, but it will be mostly a F C Goa show tomorrow. Goa का डाउनफॉल, गोवा का डाउनफॉल तो हुआ है। Will फियन मुंबई, मुंबई के अगेंस्ट एफ सी गोवा का एक बहुत टफ मैच होने वाला है। अगर उस मैच में एफ सी गोवा जीत नहीं, एटलीस्ट ड्रॉ नहीं कर पा सकती, उनके लिए प्रॉब्लम होने वाला है। लिवरपूल और मोहन बागान, ये, ये सवाल का मैं आंसर नहीं दूंगा, both are equal for me. Liverpool and Mohun Bagan will be at equal for me. दोनों को ही मैं बहुत प्यार करता हूँ, मेरे लाइफ में कोई प्यार तो है नहीं, वैसे गर्लफ्रेंड तो कुछ है नहीं, सो लिवरपूल और मोहन बागान ही मेरे गर्लफ्रेंड है। So yes, it's totally my life. So भाई नेस्टर एल्बियाच कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन, जिसके बारे में बहुत सारे नॉर्थ ईस्ट फैंस वेट कर रहे हो, I I know I know बहुत सारे फैंस, थर्टी टू लोग आप राइट now video को देख रहे हो और बाकी भी बहुत सारे हैं लोग कमेंट भी नहीं कर रहे हैं, और मैं जानता हूँ क्यों कमेंट नहीं कर रहे, you because you are waiting for this news, I know. So इसके बारे में बात करेंगे, बट उससे पहले भाई इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलो, क्योंकि आपके लिए वीडियो आता है। सो अगर आप लोग सब्सक्राइब नहीं करोगे तो वीडियो बनाने का कोई मतलब नहीं बनता। बहुत लोग पूछ रहे थे कि भाई northeast united fc में हर एक कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन नॉर्थ ईस्ट करेगा, और मैं यही सवाल फिर से पूछूंगा। नॉर्थ ईस्ट फैंस, आपने बहुत सारे सवाल पूछे थे कि भाई क्या ये टीम सीरियस है, क्या मंदार तमाने, कौन है मंदार तमाने, इतना तारीफ क्यों करते हो, क्या ही उखाड़ लेगी, क्या ही कर लेगी नॉर्थ ईस्ट, हर एक सीजन तो इंपॉर्टेंट प्लेयर जाता है। इन सारे सवाल के सारे आंसर्स इस एक कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन से बहुत हद तक सवाल हो जाएगा, क्योंकि जब नेस्टर का कॉन्ट्रैक्ट हुआ था बहुत लोग बोल रहे थे भाई नेस्टर का तो एक एवरेज सीजन चल रहा है, कभी अच्छा खेला है कभी नहीं अच्छा खेला, उसका कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन तो कोई मुश्किल बात है नहीं। तो भाई michel zabaco तो है मुश्किल बात, he was playing such a good level, he is such a great level player in Indian football right now, he is one of the top leading centre backs. So उनको भी उन्होंने राजी कर लिया मंदार तमाने ने, क्योंकि अगर अगर michel zabaco को राजी नहीं कर पाते, मैं लिख के देता हूँ तीन से चार ऐसी साइड्स थी I S L में जो michel zabaco को अपने साइड में भिड़ाने की बिल्कुल कोशिश करती, पर यहीं पे यहीं पे यहीं पे सक्सेस है मंदार तमाने का।
वो इस प्रोजेक्ट को दिल से लगा चुके हैं। He is working with this project and giving a contract extension to someone like a Michel Zabaco again proof कि नॉर्थ ईस्ट दूर की सोच रही है। North East are thinking about long term. Next season में उनके पास दो प्लेयर्स अब कंफर्म हो चुके हैं, michel zabaco और नेस्टर एल्बियाच, और अभी भी दो या तीन साइनिंग्स होंगे। For example Hamza Regragui is going nowhere, उनका कॉन्ट्रैक्ट मोस्ट प्रोबेबली दो साल का है, so he will also stay next year. So बाकी जो दो प्लेयर्स है बेसिकली that is एक प्लेयर टॉमी जुरिच, टॉमी जुरिच के भी मुझे यही लगता है टॉमी जुरिच भी कहीं नहीं जाने वाले। He came to a very short time, एक शॉर्ट टर्म कॉन्ट्रैक्ट में आया, but I think he will be he will be given the chance to sign the contract. So I I think he will also stay. But Mohammad Ali Bemammer वाला सीन ये थोड़ा टफ या पेचीदा होने वाला है, क्योंकि teams like Mumbai City F C, teams like F C Goa, teams other teams as well, वो मोहम्मद अली बेमामेर के ऊपर नजर टिकाई हुई रहती है। सो, अगर नॉर्थ अगर नॉर्थ ईस्ट उनको साइन कर पाती है, that is none other than Mohammad Ali Bemammer, then और भी ज्यादा पुख्ता होगा टीम। इसके बाद भी मैं तीन या चार कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन यहाँ पे देख पा रहा हूँ। जैसे एक कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन मैं जरूर बोलूंगा जो बहुत जरूरी है टीम के लिए करना, वो है उनको और एक कॉन्ट्रैक्ट देना पड़ेगा अपने दो फुल बैक्स को भी, क्योंकि दिनेश और देखो भाई दिनेश को आप छोड़ सकते हो मार्केट में, बट मुझे लगता है एज अ बैकअप अगर आप एक अच्छा राइट बैक खरीद सकते हो then I I genuinely think कि भाई Dinesh can also play as the backup. So Dinesh को आप रख सकते हो। लेफ्ट बैक के पोजीशन में you already have Buang Thamlum Samte and you also have Tondonba Singh. So अगर आप तोंदोम्बा या बुआंग थामलुम सामते किसी एक को रखना चाहोगे, my choice will be Samte. Samte को रखो, तोंदोम्बा को अगर छोड़ रहे हो छोड़ो, but get a good left back in. Central midfield की बात करूं, फाल्गुनी को और भी चांसेस मिलनी चाहिए। Falguni is on two year contract, so वो रहने वाले हैं। Parthiv is staying here on a long term contract, Parthiv रहने वाले हैं। Apart from that other players who are in the team as well, Rhythm Telang वो भी रहने वाले हैं। सो मोस्ट प्रोबेबली जो नॉर्थ ईस्ट का कोर है वो नेक्स्ट साल रिटेन होने वाला है। नॉर्थ ईस्ट को ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा अपने। देखो भाई अर्शदीप को नॉर्थ ईस्ट ला सकती है, गुरु sorry not Arshdeep but Gurmeet को नॉर्थ ईस्ट ला सकते हैं। गुरमीत बेसिकली उन्होंने अपना कॉन्ट्रैक्ट हैदराबाद से खत्म कर लिया है, so currently he is a free agent, अब प्लेयर ट्राइब्यूनल में चला गया है। सो नॉर्थ ईस्ट अगर अपने आप को in the next part of the season और भी स्ट्रॉन्ग देखना चाहती है, bring someone like a Gurmeet in, and मुझे लगता है Gurmeet can do a very good job for the team as well. एक अच्छे सेंटर बैक, एक अच्छा इंडियन सेंटर बैक, एक अच्छा Indian goalkeeper, a very good creative midfielder Roman के जगह में, एंड स्ट्राइकर में और एक पूरे पूरे जो फॉरवर्ड लाइन है उसमें और एक अच्छा इंडियन विंगर, और नॉर्थ ईस्ट की United next season title challenge बोलो या टॉप सिक्स चैलेंज बोलो, उसके लिए बहुत हद तक रेडी लगेगी। एंड ये michel zabaco का कॉन्ट्रैक्ट इसीलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर अगर ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता then north east के लिए प्रॉब्लम हो जाता, क्योंकि वो फिर उनको मार्केट में जाना पड़ता, एक सेंटर बैक खरीदना पड़ता, और इंडियन फुटबॉल में सेंटर बैक्स को थोड़ा टाइम लगता है सेटल होने के लिए, that's the truth. So उतना टाइम क्या नॉर्थ ईस्ट दे पाती। सो नॉर्थ ईस्ट के लिए michel zabaco, उनके बॉल प्लेइंग सेंटर बैक, उनके लीडर, उनके कैप्टन, एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन है, एंड होपफुली इसके ऊपर भी टीम काम करेगी और इसके बाद भी अच्छे प्लेयर्स को ले जाएगी, ये मुझे लगता है।
I genuinely think this. तो गुरमीत टू एनयूएफसी, मुझे भी लगता है गुरमीत एनयूएफसी आने वाले हैं, क्योंकि Gurmeet is now free agent और गुरमीत को नॉर्थ ईस्ट के अलावा किसी और टीम को उतना ज्यादा जरूरत है नहीं। He is the player that is mostly needed by North East और वो उनको डिफेंस में बहुत हद तक मदद भी करेंगे। आज तो ज़बाको कंस्ट्रक्शन हो गया, बिल्कुल ज़बाको का एक्सटेंशन हो गया and this is a deal that is very important for them. Second half पे E B was positive but mostly because of Vishnu. Overall team के लिए से भी ज्यादा मैं विष्णु को यहाँ पे क्रेडिट दूंगा, he help the team to get inspired. Hello bro, M C F C versus F C Goa is going to lie uh, is going to play at Arena Mumbai Sport. It might be the match of the tournament. Peter Kratky will be working very hard with to see the M C F C wins the match. और भाई Peter Kratky गए भी थे केरला मैच देखने के लिए, इससे आप समझ सकते हो कि how much he is invested on this game, how much he is invested on this game. So ये एक बहुत अच्छा गेम होने वाला है and we are looking forward to it on twenty eighth basically Wednesday को वो मैच होने वाला है and we are all ready to watch it. Basically कल कल को छोड़े तो परसों को वो मैच होने वाला है। That is a very good match. আমার মনে হয় না ইবি ছাড়া জেএফসি আর এনইউএফসি কে চ্যালেঞ্জ দেওয়ার মতো আর কোনো টিম নেই। मुझे भी नहीं लगता है कोई, और अभी भी मुझे लगता है कि जेएफसी और एनयूएफसी के बीच ही फाइट होने वाला है। I don't know why Nikhil Pujari choose Bengaluru over M C F C, any thoughts on that? बहुत इजी है, अगर मैं आप मुझे, मुझे दो जॉब दो, बेसिकली एक जॉब है बहुत हाई पेइंग कंपनी में, बट मुझे जाना पड़ेगा to city like Bangalore, Gurgaon, Hyderabad, मुझे जाना पड़ेगा, but they are giving me a salary of one point five lakh per month. उसके बाद मुझे कोलकाता में एक ऑफर मिलता है, मेरे खुद के घर में कोलकाता में I get offer of one lakh, but I am a Kolkata guy and I live in Kolkata, so मैं कहां पे जाऊंगा? I will stay at Kolkata. मुझे पे कट लेना पड़ रहा है, but I will still stay at Kolkata because I am I am a home grown boy. मैं अपने शहर में रहना चाहूंगा। This is the only reason why he staying at. Nikhil Pujari is a Kannadiga at the end of the day ना, तो कन्नाडिगा है, सो बेंगलुरु में खेलना it's it's a genuine natural decision for him. और उसके अलावा भी एक लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट कोई भी टीम अफोर्ड नहीं कर पाएगी। Bengaluru are ruling out five year, four year contract like Todd Boehly at Chelsea, so you can't beat them financially. अगर आप किसी प्लेयर को पांच साल के कॉन्ट्रैक्ट दे देते हो, you are giving him a security of five years, and for a professional football player that's more important. भाई दिन के आखिरी में उसको अपने घर वालों को खिलाना पिलाना भी पड़ेगा। It's not like that, क्योंकि हमारे लिए फुटबॉल हॉबी है, but for someone like Nikhil Pujari it's his profession. For any footballer it's his profession. भाई I will be going to cheer M C F C at Mumbai Arena. बिल्कुल भाई बिल्कुल जाओ स्टेडियम में और भी जाओ मैच को। Gurmeet Singh leave H F C, yes भाई मैं जानता हूँ, and I I think North East should go and charge that team. O F C match तो हाफ लॉस्ट, এমনিতেই মিডফিল্ড বেকার, হিজাজি নেই, হিজাজি নেই, midfield also looking pretty much lost. Souvik Chakraborty को बहुत अच्छा फुटबॉल खेलना पड़ेगा without a doubt, but other than that Cleiton और फेलिशिया इन सब इन सबको हंड्रेड परसेंट देना पड़ेगा। भाई E B F C tight schedule देखो, जे एफ सी और एन एफ सी का शेड्यूल, भाई ये सवाल कोई नहीं आंसर कर पाएगा अपार्ट फ्रॉम ए I F. पर अब तो डर्बी मैच भी क्या होगा मुझे नहीं पता because of the political rally procession as well. So कब दस तारीख का मैच होगा भी नहीं, I don't know. Gurmeet can go to P F C. अगर गुरमीत पीएफसी जाती है then northeast united F C के मैनेजमेंट के ऊपर लालत है भाई, तुम्हारे पास एक गोलकीपर अच्छा नहीं है and Gurmeet is free in the market and you let him go to P F C, भाई तो लालत है मैनेजमेंट।
K B F C are leading Gurmeet to replace Sachin, और सचिन को अगर वो रिप्लेस कर देते, Sachin who was playing such a good part in the first half of the season, बहुत अजीब लगेगा क्योंकि आप एक गोलकीपर को बैक नहीं करोगे तो how will he play good. We need Gallego back. भाई गलेगो गलेगो मैं सुन सुन के थक गया हूँ भाई। नॉर्थ ईस्ट फैन आज भाई कट्टू कार्ड बाहर कर लेते हैं। Why do you guys want Gallego? क्योंकि गलेगो तो वो सेम बंदा रहा नहीं जो मचाडो गलेगो वाला गलेगो है, वो बंदा वो रहा नहीं क्योंकि वो मेरे टीम के लिए खेलता था। उसके बाद मोहन बागान के लिए वो आया था, he was not even the half of the player. So सिर्फ इमोशन की वजह से गैलेगो, ये मोहन बागान फैन का भी ये चुल मचा रहता है कि बस सोनी नॉर्डी को ले आओ और ईस्ट बंगाल फैन के ब्राइट इनोबाखारे को, ये मैं चुल नहीं समझता भाई। एक प्लेयर चला गया है तो चला गया है। What is this obsession with Gallego, मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आता। Buy someone, buy a player like Tomisevic level के किसी एक प्लेयर को ले आओ मार्केट से, from Europe, from South Asia. भाई we need Gallego back. Gallego के वो क्रिएटिविटी दे पाए क्या? वो मोहन बागान को दे पा रहा था? He was not giving shit all. So I don't know what is this obsession with Gallego. Gallego नहीं, I I I don't think, ये I I differ on this opinion. भाई टॉमी जोरिच हैदराबाद के मैच में खेलेगा, होपफुली he plays, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है वो। जेबार एटीके में चैंपियन लो पेनल्टी पेनल्टी ছিল না, তুমি কি বলবে? बिल्कुल वो absolutely it was not a penalty, वो पेनल्टी बॉक्स के बाहर हुआ था। I will absolutely not lie, it was a penalty outside the box. So yes yes N F C को क्वालिफाई करने के लिए क्या करना होगा? मैच जीतने पड़ेंगे, it's as easy as that. इसमें तो राजदीप भाई, इसमें तो कोई सोल्यूशन है ही नहीं। You need to go in the market and win, you have to go out there in the market and win more matches. Matches ज्यादा जीतो, get good players in, substitution ठीक ठाक करो, इससे ज्यादा क्या बोलूं। Gallego to replace Roman, most probably no. Derby देखते যাওয়ার সাহস আছে? नहीं भाई, डर्बी तो मैं नहीं देखने जा रहा। मुझे अपना जान बहुत प्यारा है, बहुत प्यारा है मेरे जान मुझे। और ईस्ट बंगाल और Mohun Bagan fans act like hooligans. Kadapara Dattabad में जो मारपीट होता है, मुझे उस मारपीट का हिस्सा ही नहीं बनना। मैं अपने घर में आराम से बैठ के डर्बी मैच देखूंगा, आराम से टीवी चला के चिप्स खाते हुए आराम से देखूंगा। चिप्स अगर नहीं मिलते तो मैं अकेले बैठ के पानी पीते पीते मैच देख लूंगा, but not going at the stadium on that day. Bro you should come to Mumbai, we will see the match of M C F C together. भाई मैं मुंबई आने वाला हूँ because of a work, most probably within three or four months. जब भी जाता हूँ I will watch a Mumbai City F C game absolutely. अगर I S L का सीजन चलता है मैं मुंबई जाता हूँ, I will absolutely. और देखो भाई, अगर मेरा काम मुंबई में नहीं भी होता है, I will most probably make a Mumbai tour within seven or eight months. एक मैच तो मैं जरूर देखने जाऊंगा मुंबई एरिना में, नो डाउट अबाउट it. भाई तुमने बोला था कि I S L title जीतने के एफ सी कप में नहीं जाती, तो फिर मोहन बागान कैसे खेली थी एफ सी कप में? पिछले साल तक, पिछले साल तक, not from this season. अब हमारा स्पॉट घट के दो हो चुका है। पिछले साल तक तीन टीम्स क्वालिफाई करती थी एशिया में इंडिया से, अब इस सीजन सिर्फ दो टीम करेगी और ऑलरेडी ईस्ट बंगाल क्वालिफाई कर चुकी है। सो I S L shield जो जीतेगा उसको मिलेगा to play at the A F C Champions League, और जो ये I S L trophy जीतेगा उसको कुछ नहीं मिलने वाला। सो बेसिकली इसके लिए Indian clubs he at them.
Bro आपका वीडियो देखने को मस्त लगता है, thank you Arup Deori भाई। बिल्कुल chances of N E F C to go to top six सबसे अच्छा। एनईएफसी और जेएफसी का अगर फिक्सचर लिस्ट में देख लूं, नॉर्थ ईस्ट का fixture list is easier, they will play Hyderabad and P F C in the next two games. वहां से अगर आप छह पॉइंट कलेक्ट कर पाते हो, you should collect six points, so it will be very very easy for the team as well. It will become very easy for Northeast to get six points and move on to the top six spot. Your honesty as an M B S G fan hundred percent बिल्कुल होना ही चाहिए भाई। मोहम्मद अली बेमामेर कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन करेगा, बिल्कुल करेगा मोहम्मद अली बेमामेर कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन में कोई डाउट नहीं है। बट अगेन बाकी टीम्स भी इंटरेस्टेड है, so North East also have to give him a lucrative deal. आप सिर्फ यही नहीं एक्सपेक्ट कर सकती भाई प्लेयर लॉयल होगा, प्लेयर तो लॉयल होगा ही, बट आपको भी एक अच्छा कॉन्ट्रैक्ट उनको देना पड़ेगा। कल के एक्टर, सॉरी भाई कल नहीं आ पाया, I was watching Liverpool versus Chelsea and I was very clear कि मैंने उसके पहले दिन ही बोल दिया था कि I will watch Liverpool versus Chelsea, और मैच बेसिकली एक्स्ट्रा टाइम में खत्म हुआ, उसके बाद ट्रॉफी सेरेमनी हुआ और उसके बाद रात को एक बजे को मुझे खुद आने का मन नहीं कर रहा था, सो मैंने सोचा कि भाई एक दिन के लिए छोड़ देते हैं, let's come tomorrow. Is N E F C targeting Talal? N E F C नहीं जानता, but F C Goa I most probably is hearing that कि एफसी गोवा तलाल को टारगेट कर रही है, सो, कितना अच्छा है ये मैं नहीं जानता, but again the last I heard basically तुम तुम ही अगले मैच नहीं, टॉमी अगले मैच नहीं खेलेगा, रोमेन को मसाज किया था मैंने। अगर टॉमी जुरिच नहीं खेलता नेक्स्ट मैच और बेंच में स्टार्ट करते तब भी भी चलेगा, बट बेंच में रहना चाहिए। If is not on the bench, but तब भी भी नेक्स्ट मैच हैदराबाद के खिलाफ है, you need to win this match anyway anyway. Tomi Juric खेले ना खेले, you have to beat Hyderabad against an all Indian eleven lineup जहां पे आपके चार फॉरेनर्स खेले, you have to win. Talal to N E F C मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। टॉमी जुरिच हैदराबाद के खिलाफ खेलेगा, खेलता है तो अच्छा है, अगर नहीं भी खेलता है then also you guys should win because it's Hyderabad. So guys जो भी हो आज के लिए वीडियो इतना तक ही, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अब अगेन will come tomorrow. और F C Goa fans specially you guys, कल आपका ऊपर एक बहुत बड़ा न्यूज होने वाला है, what happened to F C Goa. So guys until then it's goodbye from Armband, tata. So कल देखना पड़ेगा क्या होता है।